CBI, CBI का नाम, CBI का नाम कहीं पे भी नहीं आ रहा है, कहीं पे भी नहीं आ रहा है। जहां देखो सिर्फ NCB, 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 DRUGGIES, बस यही चल रहा है। कोई भी बात नहीं कर रहा है CBI के बारे में, उनके जस्टिस के बारे में कि कौन मर्डर किया है, किसको पूछताछ किया जा रहा है, किसको नहीं किया जा रहा है, क्या चल क्या रहा है केस में, उसके मर्डर केस में क्या चल रहा है, कोई भी बात नहीं कर रहा है। कहीं पे भी चले जाओ, मैं वो गूगल सर्च मार के दिखाता हूँ। मैं बस, मैं बस अगर Sushant Singh Rajput अगर मारता था पहले तो पूरा उनका न्यूज़ आता था, तो वही मारा मैंने। सिर्फ NCB, कहीं पे भी देख लो आप, NCB कहीं पे भी देख लो, NCB, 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 हर जगह NCB. DRUGGIES, Deepika Padukone, सारा, पर CBI क्या कर रही है? कहीं पे भी कोई भी न्यूज़ नहीं है। और अभी ये बोला जा रहा है कि एनआईए आ जाएगा, वो आगे क्या करेगा? जितने भी टेररिस्ट हैं Bollywood में उन सबको निकाल के बाहर कर जेल में डाल देगी बस। बाकी जस्टिस का क्या होगा? वो तो फिर भी ठीक है, वो एक बड़ी चीज़ होगी, एनआईए आएगी और जितने भी टेररिस्ट के साथ जो, जो भी लिंक है, क्या लिंक है, क्या संबंध है, ये सब निकाल के उनको पकड़ के जेल में डालेगी, जो बहुत ही अच्छा है, बहुत मतलब बहुत ही अच्छा रहेगा। अपने अंदर के जो टेररिस्ट है इंडिया में जो बैठ के आप, हाँ, हमको इन्फ्लुएंस कर रहे थे इतने साल, वो सब जेल में होंगे। अच्छा है, वो अपना काम कर रही है, पर CBI, what is CBI doing? क्या कर रही है CBI? कौन दिखाएगा उनका न्यूज़? कोई भी नहीं दिखा रहा है। सब, सब लगे पड़े हैं ड्रंकी, DRUGGIES के पीछे, दीपिका के पीछे, पता नहीं क्या मिल रहा है लोग। बहनचोद, ये केस आराम से एक दो साल खींचेगी। वो क्यों खींचेगी बताऊं? क्योंकि जितने भी मेन सस्पेक्ट लोग हैं, Rhea Chakraborty, सिद्धार्थ पिठानी, ये सब लोग गिरफ्त में हैं NCB के, और ऑब्वियसली उनके पूछताछ तो हो नहीं पाएगी इस केस को लेकर, तो जेल में सड़ते रहेंगे। ठीक है, एक दो साल के बाद वापस आएंगे, उसके बाद पब्लिक को डिमांड करते ही रहना पड़ेगा कि जस्टिस फॉर Sushant Singh Rajput. तब तक पब्लिक के अंदर जान रही तो उसके बाद फिर से वो जेल जाएंगे, या जो भी मर्डर होगा तब सामने आएगा, पर अभी कुछ नहीं होगा क्योंकि वो जेल में है। गाइस डिले हो या जल्दी हो, तो गाइस कुछ भी हो उस केस में, कोई भी कुछ भी दिखा दे, आपको सिर्फ एक ही बात बात करना है, जस्टिस फॉर Sushant Singh Rajput. बस।